Hello students, welcome to Atul biology classes. और आज हम बात करेंगे respiratory ऑर्गन्स के बारे में। अगर हम respiratory ऑर्गन्स के यहाँ पर breathing की मैकेनिज्म की बात करें तो breathing की जो मैकेनिज्म हमारी होती है वो डिफरेंट एनिमल में वेरी करती है, यानी कि अलग-अलग होती है। और जो हमारी breathing होती है हैबिटाट और लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पर डिपेंड करती है। जैसे कि यहाँ पर हम इन्वर्टिब्रेट की बात करें जो कि हमारे लोअर एनिमल हैं, जैसे कि स्पंज हो गया, सीलेंट्रेट हो गया और फ्लैटवर्म हो गया। इनमें जो ऑक्सीजन का कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में एक्सचेंज होता है वो सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा होता है, जो कि हमारे पूरी बॉडी सरफेस के थ्रू होता है। अगर हम अर्थवर्म की बात कर लें तो यहाँ पर जो हमारा एक्सचेंज होता है कार्बन डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन का, वो मॉइस्ट क्यूटिकल्स के द्वारा होता है। इंसेक्ट में नेटवर्क के द्वारा होता है, जिसको हम ट्रैकियल ट्यूब के नाम से जानते हैं। तो ये था हमारा respiratory organ के बारे में। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और ऐसे वीडियोज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Best of luck.